नमस्कार, VKB NEWS के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज की हेडलाइंस पर। वाड़ी में ट्रक की चपेट में आने से महिला कर्मचारी की मौत, बार-बार हो रही सड़क दुर्घटनाओं से नागरिकों में रोष। एफडीए और पुलिस अधिकारियों के बीच जुबानी जंग, अड़सठ लाख की सुपारी जब्त। और किसानों को 12 घंटे बिजली दे, कैबिनेट मंत्री सुनील केदार ने अधिकारियों ने दिए निर्देश। और अब खबरें विस्तार से। वाड़ी नगर परिषद में कार्यरत इक्यावन वर्षीय महिला सफाई कर्मचारी शालू सिडाम की ट्रक की चपेट में आने से मौके पर ही मौत हो गई। यह घटना शनिवार की दोपहर करीब वाड़ी दाबा मोड़ पर हुई। घटना के बाद परिसर में कुछ देर के लिए तनाव की स्थिति बनी रही। वहीं मृतक के परिवार में मातम पसरा है। प्राप्त जानकारी अनुसार मृतका शालू सिडाम सुबह वार्ड क्रमांक आठ और दस वैष्णव माता नगर परिसर की सफाई कार्य निपटाकर दाभा काटोल मोड़ से वाड़ी नगर परिषद कार्यालय में अपनी उपस्थिति दर्ज कराने अपनी एक महिला साथी के साथ पैदल जा रही थी। इस दौरान रास्ता पार करते समय अचानक अमरावती की ओर से काटोल दाभा की ओर जा रहे तेज रफ्तार ट्रक ने उसे अपने चपेट में ले लिया। इस हादसे में यह सीधे ट्रक के पहिए के नीचे आ गई। उसकी घटनास्थल पर ही मृत्यु हो गई। दुर्घटना के बाद चालक ने ट्रक लेकर काटोल मार्ग से फरार हो गया। हादसे को देख साथी महिला कर्मचारी यशोदा चौहान गश खाकर गिर पड़ी। नगर परिषद के अधिकारी कर्मचारियों को सूचना मिलते ही वे घटनास्थल पहुंचे। साथ ही वाड़ी पुलिस की पुलिस निरीक्षक ललिता तोड़ा से भी घटनास्थल पहुंची। मृतका शालू सिडाम गत पंद्रह वर्षों से अस्थायी सफाई कर्मचारी के रूप में कार्यरत थी। उनके पति का निधन होने से अपने दो बच्चों के साथ शाहू लेआउट में एक किराए के मकान में रह रही थी। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। पिछले दिनों पुलिस ने मां उमिया में लगभग अड़सठ लाख रुपए की सुपारी जब्त की थी। पुलिस को सड़ी सुपारी होने का अंदेशा था, जिसके बाद कार्रवाई की गई। सुपारी जब्त कर पुलिस ने छानबीन भी की तो सुपारी एक प्रमुख व्यापारी के होने की जानकारी हाथ लगी। हालांकि स्पॉट पर जब एफडीए के अधिकारी पहुंचे तो सुपारी किसी और का बता दी गई। इसके कारण कुछ समय के लिए पुलिस और एफडीए अधिकारी के बीच तू-तू मैं-मैं की स्थिति भी उत्पन्न हो गई।
सूत्रों ने बताया कि पुलिस को पक्का यकीन था कि सुपारी किसी बड़े कारोबारी की है। पूछताछ में भी इसका खुलासा हुआ था, लेकिन इस बीच एफडीए के निरीक्षक आनंद महाजन सूचना पाकर पहुंच गए। महाजन ने कागजातों के आधार पर यह सुपारी शिवशंकर ट्रेडिंग कंपनी के संचालक शिवचरण ओम वीर की बताई। पुलिस इस बात पर अड़े थे कि जो नाम एफडीए के अधिकारी बता रहे हैं वह डमी कैंडिडेट है, इसीलिए इसकी विस्तार से छानबीन होनी चाहिए। एफडीए के अधिकारी अड़े रहे कि पुलिस जिसकी सुपारी बता रही है वह उसकी है ही नहीं। बाद में पुलिस ने मामले से हाथ झटक लिया। एफडीए की टीम अपनी कार्रवाई करते हुए मामले को आगे बढ़ा रही है। इस बीच मार्केट के लोगों का कहना है कि एफडीए कागजात के आधार पर जिस व्यक्ति का नाम बता रहा है उसकी ताकत ही नहीं है कि अड़सठ लाख का माल एक बार में बुलाए। इसके पीछे जिसका हाथ है उसे बचाने के चक्कर में एफडीए ऐसा काम कर रहा है। इसीलिए इस मामले की जांच उच्च स्तर पर होनी चाहिए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके। पशु संवर्धन मंत्री सुनील केदार ने किसानों के खेतों में 12 घंटे बिजली देने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि किसानों का धान की फसल को पानी की जरूरत है। ऐसी स्थिति में उनके खेतों का बिजली कनेक्शन खंडित करने की कार्रवाई न करें। उन्हें इस काल में दिन में 12 घंटे बिजली नियमित आपूर्ति करें। कामठी और मौदा तहसील में लोड शेडिंग के कारण धान की फसल को होने वाले नुकसान के संदर्भ में उपाय योजना के लिए विदर्भ कोऑपरेटिव मार्केटिंग फेडरेशन के कार्यालय में बैठक आयोजित की गई थी। उसमें केदार बोल रहे थे। केदार ने कहा कि अगर इस समय बिजली खंडित की गई या लोड शेडिंग या लोड शेडिंग हुई तो पानी के अभाव में धान की फसल बर्बाद हो जाएगी। इसीलिए किसानों को बिजली बिल जमा करने के लिए पंद्रह दिनों की सुविधा देने का निर्देश भी उन्होंने दिया। साथ ही बिना पूर्व सूचना के बिजली खंडित नहीं करने का भी निर्देश दिया। बैठक में बताया गया कि बिजली बिल की वसूली के लिए जल्द ही शिविर का आयोजन कर किसानों से वसूली की जाएगी। इसमें प्रलंबित बिलों की रकम अदा करने की अपील उन्होंने की। इस दौरान नागेश्वर नगर, शिवनी, नेरी, भूगांव आदि गांवों की समस्या भी उनके समक्ष रखी गई। इस पर जल्द ही रास्ता निकालने का आश्वासन उन्होंने दिया। उन्होंने सभी ग्राम पंचायतों को चालू महीने का बिल तत्काल जमा करने को कहा ताकि स्ट्रीट लाइट बंद न हो। कुछ गांवों में गलत रीडिंग के आधार पर अनियमित बिल देने की शिकायतें भी मिली। इस संदर्भ में उचित जांच कर रिपोर्ट सादर कर रिपोर्ट सादर करने का निर्देश उन्होंने दिया। दशहरे के दिन लोगों ने दो पहिया, चार पहिया वाहन की खरीदी अच्छी खासी की। अधिकांश शोरूम में डिलीवरी के लिए कई वाहन रखे हुए देखे गए। इसी प्रकार मुहूर्त के हिसाब से लोगों ने सोने की भी खरीदी की। घरेलू उपकरण वाले शोरूमों पर भीड़ भाड़ देखी गई।
कुल मिलाकर दशहरे का बाजार सजा भी और चला भी। वैसे इतवारी, महल, बर्डी, धर्मपेट में स्थित अन्य उत्पादों के शोरूम में भीड़ नहीं के बराबर रही। दशहरे पर लोग कुछ न कुछ खरीदी को प्राथमिकता देते हैं। इसी के अनुरूप लोग पहले से बुकिंग कर चुके थे। शक्ति के पर्व पर नवरात्रि में ही अधिकांश लोगों ने बुकिंग कराई थी। उसकी डिलीवरी दशहरे के दिन देखने को मिला। वाहन विक्रेता दशहरे के बिक्री से संतुष्ट नजर आए। उनका कहना है कि शुरुआत अच्छी हुई है। कई आकर्षक वित्तीय योजनाओं और ऑफर के कारण भी लोग खरीदी करते हुए देखे गए। कागजातों के झंझट को कम करने का लाभ भी वाहन कंपनियों को मिला। टू व्हीलर, फोर व्हीलर के साथ साथ कमर्शियल वाहनों की बिक्री भी अच्छी रही। विक्रेताओं ने बताया कि उत्पादन में कमी के कारण कई लोगों को समय पर डिलीवरी नहीं मिल सकी। मार्केट में अलग-अलग मॉडल की काफ़ी कमी है। अब उन्हें दीपावली तक इंतजार करना पड़ेगा। डीलरों के पास बुकिंग अच्छी है। जैसे जैसे वाहन आ रहे हैं, डिलीवरी की जा रही है। सोना चांदी के खरीदार खुद को रोक नहीं पाए। कीमत अधिक होने के बाद ही लोगों ने जमकर खरीदी की। सराफा बाजार में भी अच्छी खासी ग्राहकी देखी गई। लगभग हर दुकान पर ग्राहकों को देखा जा सकता था। इसके अलावा प्रत्येक बड़े शोरूम में दोपहर से ही ग्राहकों की अच्छी भीड़ रही। कोई हल्का गहना लेकर मुहूर्त बना रहा था तो कोई शादियों के लिए खरीदी करते हुए देखे गए। कुल मिलाकर सराफा दुकानों के लिए दशहरा अच्छा निकला है। कोविड की वजह से इस बार राज्य के इंजीनियरिंग कॉलेजों में प्रवेश के लिए ली जाने वाली सीईटी देरी से हुई। छात्रों को परीक्षा के लिए लंबा इंतजार करना पड़ा। अब प्रवेश प्रक्रिया के लिए इंतजार करना पड़ रहा है। तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा अब तक प्रवेश प्रक्रिया के संबंध में नोटिफिकेशन ही जारी नहीं किया गया है, जबकि कोर्ट ने 30 नवंबर तक समूची प्रक्रिया निपटाने के आदेश दिए हैं। विभाग की लेट लतीफ़ी से छात्रों सहित पालकों का टेंशन बढ़ता जा रहा है। पिछले 18 महीनों से कोरोना की वजह से शिक्षा क्षेत्र की हालत खराब हो गई है। सरकार द्वारा इस दिशा में गंभीरता से विचार नहीं किया जा रहा है। राज्य के इंजीनियरिंग कॉलेजों में प्रवेश के लिए सीईटी सेल द्वारा 15 से 29 सितंबर तक ऑनलाइन सीईटी ली गई, जबकि बाढ़ पीड़ित छात्रों के लिए पहले सप्ताह में परीक्षा ली गई। परीक्षा ऑनलाइन होने से परिणाम तैयार करने में देरी नहीं लगती। इसके बावजूद अब तक परिणाम जारी नहीं किया गया है। दरअसल रजिस्ट्रेशन शुरू होने से लेकर सभी राउंड के अलॉटमेंट में महीने भर से अधिक समय लग जाता है। भले ही परिणाम घोषित नहीं हुआ है, लेकिन विभाग द्वारा रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया आरंभ कर दी जानी चाहिए थी। छात्र पालकों का कहना है कि बेवजह देरी से करियर की प्लानिंग पर असर पड़ रहा है। जेईई एडवांस का परिणाम घोषित कर दिया गया है। इस हालत में प्रक्रिया शुरू कर दी जानी चाहिए थी। प्रवेश प्रक्रिया आरंभ होने पर ऑप्शन फॉर्म करीब 15 से 20 दिन तक भरे जाते हैं।
अक्टूबर आधा बीत गया है। इस हालत में देरी करने से नवंबर अंत तक भी प्रवेश प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकेगी, जबकि विश्वविद्यालयों द्वारा दिसंबर से परीक्षाएं ली जाएगी। प्रथम वर्ष की तरह ही सेकेंड ईयर की प्रवेश प्रक्रिया भी शुरू नहीं हुई है, जबकि डिप्लोमा के परिणाम घोषित हुए महीने भर से ज्यादा समय हो गया है। विश्वविद्यालयों द्वारा दिसंबर के महीने से सेकेंड ईयर की परीक्षा ली जाती है। इस हालत में डायरेक्ट सेकेंड ईयर में प्रवेश लेने वालों के पास पढ़ाई का समय ही नहीं मिलेगा। तो वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
Break के बाद आपका स्वागत है। भले ही कोरोना के मामले कम हुए हो, लेकिन प्रशासन द्वारा हर स्थिति से निपटने का दावा किया जा रहा है। वहीं दूसरी ओर सीरो सर्वे को लेकर प्रशासनिक उदासीनता साफ तौर पर दिखाई दे रही है। कोरोना के बाद में लोगों में एंटीबॉडी का परीक्षण करने के लिए किए जा रहे सीरो सर्वे की अब तक जिले के ग्रामीण भाग में शुरुआत ही नहीं हुई है। वहीं दूसरी ओर Nagpur शहर में भी धीमी गति से काम चल रहा है। जिले में सीरो सर्वे के तहत करीब 6000 लोगों के सैंपल लिए जा रहे हैं। शहर सीमा में जोन के अनुसार सैंपलिंग का ढांचा तैयार किया गया है। वैसे भी सीरो सर्वे में पहले से देरी हो चुकी है। कई दिनों तक किट के अभाव में सर्वे ही शुरू नहीं किया गया था। विभागीय आयुक्त ने बताया था कि अब देरी नहीं होगी, किट उपलब्ध हो गई है, लेकिन स्थिति अब भी वैसी ही बनी हुई है। सिटी के भीतर अब तक चार जोन से ही सैंपल लिए गए हैं, जिसमें करीब 700 सैंपल का समावेश है। पिछले दिनों से सैंपलिंग पर रोक लगी हुई है। वहीं दूसरी ओर ग्रामीण भाग से अब तक भी सैंपल नहीं लिया गया है। दरअसल सर्वे की शुरुआत में किट आते ही सैंपल लेना शुरू किए थे, इसके बाद किट आई ही नहीं।
जिस वजह से सिटी में भी सैंपलिंग बंद हो गई है। किट की उपलब्धता के कारण सैंपलिंग का कार्य मेडिकल पर निर्भर हो गया है। सैंपलिंग में 6 से 10 वर्ष की आयु के 640 बच्चे, 11 से 17 वर्ष की उम्र के 1280 किशोर और 18 से अधिक उम्र के 4080 लोगों के ब्लड सैंपल लिए जाएंगे। इस संबंध में जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सेलोकर ने बताया कि ग्रामीण में अभी सैंपल लेने की शुरुआत नहीं हुई है। फिलहाल प्रशासन का पूरा ध्यान टीकाकरण पर है। जितना जल्द टीकाकरण का लक्ष्य पूरा हो, उतना संक्रमण से बचने में सहायता होगी। देश में बिजली संकट का हवाला देकर इस प्रकार माहौल तैयार किया गया है कि कोयला उत्पादक कंपनियां केवल बिजली प्लांट को ही कोयला आपूर्ति करने में जुटी हुई है। उत्पादक का लगभग 90 फीसदी कोयला केवल पावर प्लांटों को सप्लाई किया जा रहा है। इससे उद्योग बुरी तरह से प्रभावित हो रहे हैं। एक तो उन्हें कोयला मिल नहीं रहा, वहीं दूसरी ओर अगर कोई कोयला देने की बात कर रहा है तो इसके लिए भी भारी प्रीमियम की मांग कर रहा है। बताया जाता है कि 21 अक्टूबर को ई ऑक्शन होना था, लेकिन इसे रद्द कर दिया गया है। यानी भविष्य में भी छोटे-छोटे उद्योगों को कोयला मिलना मुश्किल जाएगा। सूत्रों ने बताया कि देश में बिजली संकट को इतना हवा बना दिया गया है कि कोयला उत्पादक कंपनियां सारे कार्य को छोड़कर केवल पावर प्लांटों को कोयला आपूर्ति करने में लग गई है। लिंकेज वाले उद्योगों को कोयला जरूर मिल रहा है, लेकिन ये अब प्राथमिकता सूची में नहीं चल रहे हैं। कोल इंडिया ने अनुषंगी कंपनियों को पूरा जोर केवल पावर प्लांट पर लगाने का आदेश दिया है, जिसका परिणाम है कि किसी का ध्यान छोटे-छोटे उद्योगों की ओर जा ही नहीं रहा है। वेकोली एक लाख चौवन हजार टन कोयला पावर प्लांट को दे रही थी, जिसे बढ़ाकर एक लाख पचहत्तर हजार टन करने को कहा गया है। वर्तमान में वेकोली लगभग एक लाख साठ हजार से एक लाख बासठ हजार टन कोयला देने में सक्षम है। 20 अक्टूबर तक संकट दूर करने में सफलता मिल सकती है। बताया जाता है कि वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड की ओर से गुजरात और मध्य प्रदेश के नोडल एजेंसियों को कोयले की आपूर्ति की जा रही है, लेकिन महाराष्ट्र के उद्योगों के समक्ष संकट है। यहाँ के उद्योग यह तो लिंकेज पर निर्भर है या फिर ई ऑक्शन पर, इसमें से एक रास्ता बंद है। वहीं महाराष्ट्र में एमएसएमसी ऐसी नोडल एजेंसी है जो कोयला लेना ही नहीं चाह रही है। एमएसएमसी से 350 से अधिक कंपनियां संबद्ध हैं, लेकिन इन्हें पिछले दो वर्ष से कोयला नहीं मिल रहा है। एक अनुमान के अनुसार लिंकेज और ई ऑक्शन के जरिए 8 लाख टन कोयला उद्योगों के लिए है। इसमें से ई ऑक्शन के 5 लाख टन के रास्ते को काफी समय से या तो सीमित कर दिया गया है या फिर अब बंदी के संकेत मिल रहे हैं।
लौटते मानसून का फिर मूड बन रहा है। शनिवार को जिले में सुबह से आसमान में बादलों की आठ खेलियां चलती रही। धूप व बदली भरे मौसम ने चिपचिपी उमस बढ़ा दी, जिससे शहरवासी परेशान होते रहे। दिन भर उमस से बेहाल होती उपराजधानी में शाम को कई इलाकों में बूंदाबांदी भी हुई। मौसम विभाग ने भी अगले दो दिनों तक विदर्भ में बारिश की संभावना व्यक्त की है। मौसम विभाग ने शनिवार को Nagpur का अधिकतम तापमान करीब 33 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया, जो औसत से 0.1 डिग्री अधिक रहा। वहीं न्यूनतम तापमान 24.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो औसत से 3.9 डिग्री अधिक रहा। कुछ दिनों से बारिश नहीं होने से गर्मी और उमस काफी बढ़ गई है। लोगों के घरों में कूलर दोबारा निकल गए हैं। नवरात्रि से ही सिटी में गुलाबी सर्दी पड़नी शुरू होती है, लेकिन इस वर्ष ठंड का मौसम भी लेट लतीफ नजर आ रहा है। शरद पूर्णिमा के बाद से ठंडकता बढ़ने का अनुमान है। मौसम विभाग ने संभावना जताई है कि आगामी दो दिनों तक Nagpur जिले में बदली भरा मौसम होगा और कुछ स्पेल की अच्छी बारिश हो सकती है। विभाग ने 17 व 18 अक्टूबर को बारिश की संभावना जताई है। इसे लौटता मानसून कहा जा रहा है। वहीं 19 से 22 अक्टूबर तक सिटी का मौसम आंशिक बदली वाला रहने की संभावना है। फिलहाल उमस से Nagpur शहर वासी राहत मिलती नजर नहीं आ रही है। इस बार जिले में औसत के अधिक बारिश के होने के बाद वातावरण में ठंडक नहीं पसरी है। सभी को शिक्षा का अधिकार आरटीआई के अंतर्गत प्रवेश पाने के लिए कई पालकों द्वारा बोगस तरीके से दस्तावेज तैयार करने का सिलसिला अब भी जारी है। जिले के ग्रामीण भागों में कई मामले सामने आ रहे हैं। इसी तरह का एक मामला Nagpur शहर से लगे ग्रामीण भाग का आया है। आष्टी के भवंस विद्या मंदिर स्कूल में प्रवेश पाने के लिए कुछ पालकों द्वारा ग्राम पंचायत के सरपंच से रहवासी प्रमाण पत्र तैयार कराया, जबकि पालक ग्रामीण में रहते ही नहीं। इससे गांव के निर्धन व जरूरतमंद छात्र प्रवेश से वंचित रह गए। आरटीआई में प्रवेश के लिए सरकार द्वारा कुछ नियम बनाए गए हैं। स्कूल से पालक के घर की दूरी एक से तीन किलोमीटर के बीच होने चाहिए, लेकिन अब भी कई पालक फर्जी दस्तावेज तैयार कर प्रवेश पाने के लिए जुगाड़ रहे हैं। इससे जरूरतमंद और निर्धन बच्चों को प्रवेश नहीं मिल पा रहा है। इस संबंध में आरटीआई एक्शन कमेटी के चेयरमैन मोहम्मद शाहिद शरीफ ने मुख्य कार्यकारी अधिकारी से जांच की मांग की थी। जब मामलों की जांच बीडीओ से कराई गई तो इसमें सात एडमिशन बोगस पाए गए। नियमानुसार सरपंच को रहवासी दाखिला देने का अधिकार नहीं है। इसके बाद भी अधिकार का दुरुपयोग किया गया। कमेटी ने मुख्य कार्यकारी अधिकारी से सरपंच द्वारा पद का दुरुपयोग करने पर कार्रवाई और सातों प्रवेश रद्द करने की मांग की है। यदि गंभीरता नहीं बरती गई तो न्यायालय का दरवाजा खटखटाने का मानस व्यक्त किया है। इस संबंध में गांव के नागरिकों ने भी लिखित शिकायत की है। वहीं स्कूल की ओर से बताया गया है कि बोगस तरीके से एडमिशन लेने वाले बच्चों के पालक गांव में नहीं रहते हैं।
सरकारी मेडिकल कॉलेजों में चिकित्सा सेवाएं प्रदान करने वाले डॉक्टरों और छात्रों पर काफ़ी दबाव रहता है। खेल उनका तनाव कम करने में मदद करेगा, इसलिए यहां आधुनिक चिकित्सा सुविधाओं के अलावा खेल सुविधाएं भी मुहैया कराई जा रही है। राज्य के खेल व युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने शनिवार को सरकारी मेडिकल कॉलेज में जीएमसी स्पोर्ट्स क्लब के नए खेल परिसर में लॉन टेनिस और बास्केटबॉल कोर्ट का उद्घाटन किया। केदार ने कहा कि सरकारी मेडिकल कॉलेजों के चिकित्सा अधिकारियों और कर्मचारियों ने सेवा उन्मुख रवैये के साथ मरीजों की सेवा कर अलग पहचान बनाई है। कोविड की तनावपूर्ण स्थिति में डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों की सेवा के लिए उनका धन्यवाद किया। स्वास्थ्य सुविधाओं के उन्नयन के लिए अनुदान दिया जा रहा है। साथ ही यहां पर बैडमिंटन कोर्ट, वॉलीबॉल मैदान का निर्माण जल्द शुरू होगा। उन्होंने ये भी कहा कि अन्य खेल सुविधाओं के निर्माण में भी सहयोग प्रदान किया जाएगा। सरकारी मेडिकल कॉलेज के डीन डॉक्टर सुधीर गुप्ता ने भी नए क्रीड़ा संकुल की स्थापना का उद्देश्य समझाया। डॉक्टर मुकेश वाघमारे ने क्रीड़ा संकुल की जानकारी दी। इस मौके पर विधायक मोहन मते, सरकारी मेडिकल कॉलेज के उप अधिष्ठाता डॉक्टर राज गजभिये, इंदिरा गांधी शासकीय मेडिकल कॉलेज की डीन डॉक्टर भावना सोनवने, दंत महाविद्यालय के डीन डॉक्टर अभय दातारकर, खेल व युवा सेवा निदेशालय के उप संचालक Shekhar Patil, doctor Uday Marlawar, doctor Avinash Gawande, doctor Ajay Kewalia, doctor Harish Rawat, doctor Ganesh Dhakle आदि उपस्थित थे। तो VKBNews के प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।